बुद्ध को नमन, बाबा साहिब डार्ट अमबिटकर को नमन, तमाम सामाजी के करांती कारियों को नमन, और सबसे ज़्यादा नमन, हम सब के हिर्दे समराठ बाबा साहिब डार्टर अमबिट करके पोते, अगर बाबा साहिब ना होते, तो हमारे बीच में आज ये भी ना होते हैं। इतने मत भेद हैं कि जो किसी एक दूसरे की सूरत भी देखना नहीं चाहते हैं। अगर याद ये आए हैं, तो एक अर्मान ने कराए हैं, कि आपने बाबा साहिब जांकर, अमबिटकर करके अर्मानों के अनुरूप संगर्स करने का भूल बजाया है। बाबा साहब का कहना था, मेरा जीवन ही मेरा संगर्स है। और उन्होंने ये भी कहा था, कि मैंने जो कुछ भी पाया और जो कुछ भी आपको दिलाया, वो मात्र और मात्र संगर्स के बल पर दिखाया। जो आप देखते हैं, इस देश की विधाय का हमारी दुश्वन, इस देश की नेरपाली का बहुत बाज़्ड है, द्राग्राग्रस्ट है, और इस देश की जो मीडिया है, वो तो पगला गई है, उसको यमत का उनको खरिद लिया। भईया हम अपना मीडिया नहीं लगाते हमारा कसूर है, वो तो उन्होंने पहले अपना ही लगा रखा है, तो मैं ज्यादा लंबा भासर देना नहीं आया हूँ, मैं खाली ये कहने आया हूँ, कि अब हमारे बीच में बाला साहिब जब आये हैं, और एक संगर्ष का रास्त बनने की बात, जो दुश्मनों के हाथ बिक्युचाते हैं, उन्हों का भी रोखिकरने आये हैं, तो साथियो, मेरे बहुत सारे साथिया आये हैं, मैं तो दिल्ली का हूँ, आप का हूँ, और जो भार से आये हैं, उनका हम स्वागत करते हैं, और जो दिगर मजभ के लोग हम पारे बीच में मौजूद है जो मुस्लिम मेरे भाई यहां पर आए हैं उनकी मौजूदगी काबिल एहत्राम है हम उनके लिए भी अपनी दिल से शुक्रियादा करते हैं और मैं यह देखना चाहता हूँ मैं आपको एक नारा दूंगा संगर्श का नारा बाबा सहब का नारा वो यह साबित करेगा कि आप मुर्दे हैं या मर्द हैं मेरे बाद का जवाब देना मैं कहुंगा हम उनके करवादी हैं आप कहेंगे हम संगर्श के आदी हैं हम उनके करवादी हैं भाईया कोई सुन भी रहोगा तो उसे भी नीद आ जाएगी मैंने कहा मुर्दे हो या मर् हम उमेट करवादी है सीरे ये भोरादी है जाए भी जाए भी जाए भी झाल